बिहार को यदि राजनीति शब्द का पर्यायवाची कहा जाए तो कोई गलत नहीं होगा, और यदि राजनीति को शतरंज का खेल कहा जाए तो भी गलत नहीं होगा। राजनीति का चाल कुछ ऐसा होता है जैसे शतरंज में हाथी का डेढ़ चाल किसी को समझ नहीं आता है, लेकिन हर पल राजनीति की बदलती चाल को महसूस कर पाना आसान नहीं होता है। बिहार की राजनीति में आजकल ऐसा ही कुछ हो रहा है। संभावनाओं की सियासत के बीच सब कुछ बदलता हुआ दिख रहा है। तो आज हम इन सभी संभावनाओं को समझने की कोशिश करेंगे। अब नमस्कार, मेरा नाम prashant rai है और आप Janta Junction का स्पेशल सेगमेंट एक्सप्लेनर देख रहे हैं। लोक जनशक्ति पार्टी के महामहिम रामविलास पासवान के निधन के बाद अकेले अकेले पड़े उनके सुपुत्र चिराग पासवान को राजनीतिक आकांक्षाओं के कारण अपने ही चाचा पशुपति कुमार पारस से बगावत देखनी पड़ी। रामविलास पासवान को गुजरे एक साल भी नहीं हुए थे कि पशुपति कुमार पारस ने राजनीति की खेल को समझते हुए चिराग पासवान को पार्टी से दरकिनार करने का फैसला कर लिया। चिराग पासवान ने लोक जनशक्ति पार्टी के अलग थलग होने पर Nitish Kumar पर आरोप लगाते हुए कहा कि Nitish Kumar चिराग पासवान से बदला लेने के लिए पशुपति कुमार पारस को राजनीतिक प्रलोभन दे रहे हैं। इस पूरे प्रकरण में भाजपा की तरफ से कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी गई, जिससे चिराग पासवान को काफी आघात पहुंचा। बता दें कि बिहार विधानसभा चुनाव के समय चिराग पासवान ने खुद खुद को नरेंद्र मोदी का हनुमान बताया था। बावजूद इसके इस संकट की घड़ी में चिराग पासवान के साथ bjp के एक भी नेता दिखाई नहीं दे रहे थे और पशुपति पारस को bjp ने केंद्र में मंत्री बना दिया। लेकिन राजद की तरफ से इस संकट की घड़ी में चिराग पासवान को सहारा देने की भरपूर कोशिश की गई। तेजस्वी यादव ने चिराग पासवान को अपना भाई बताते हुए कहा कि उनके साथ जो कुछ भी हुआ वो राजनीतिक तथा पारिवारिक रूप से बहुत बुरा हुआ। चिराग पासवान चाहें तो राजद के साथ आ सकते हैं। चिराग पासवान ने इसे यह कहकर टाल दिया कि आने वाले समय में वो इसका फैसला करेंगे। अब अगला सुन लीजिए। बिहारी बाबू से मशहूर पूर्व सांसद और कांग्रेस नेता शत्रुघ्न सिन्हा ने अपने बयानों में संकेत दिए हैं कि आने वाले समय में वो कांग्रेस का दामन छोड़कर तृणमूल कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। लेकिन फिर कुछ दिन बाद शॉटगन से मशहूर शत्रुघ्न सिन्हा ने पीएम मोदी की तारीफ वाली ट्वीट कर दी, जिसके बाद ये कयास तेज हो गए कि शत्रुघ्न सिन्हा भाजपा में वापस वापस चले जाएंगे। हालांकि शत्रुघ्न सिन्हा ने घर वापसी की संभावना से फिलहाल इनकार कर दिया है, लेकिन हाल ही में jdu के प्रवक्ता राजीव रंजन से उनकी मुलाकात हुई है। इसके बाद इस एक बार फिर बिहारी बाबू की चर्चाएं शुरू हो गई हैं। हालांकि राजीव रंजन ने इस मुलाकात को दिल्ली में होने वाले वर्ल्ड कायस्थ कॉन्फ्रेंस की तैयारी के संबंध में बता, बताया है। लेकिन राजनीतिक जानकारों की माने तो शत्रुघ्न सिन्हा जिन आकांक्षाओं के साथ कांग्रेस में शामिल हुए थे, वे आकांक्षा उनकी पूरी नहीं हो रहे हैं और अब वे राजनीति के ख्याल से अपना असली अस्तित्व खोजने में लगे हुए हैं।
अब अगला सुन लीजिए। पिछले कई दिनों से rjd में भी भूचाल की सूचना सामने आई है। अचानक राजद के बिहार अध्यक्ष जगदानंद सिंह की इस्तीफे की खबर सामने आई, जिसके बाद लालू प्रसाद यादव ने इमोशनल कार्ड के जरिए मामले को अपने हाथ में ले लिया। लालू यादव ने जगदानंद सिंह को दिल्ली बुलाकर बैठक की और उनकी परेशानियों की जानकारी ली, जिसके बाद लालू यादव के छोटे बेटे तेजस्वी यादव भी दिल्ली पहुंच गए। तेजस्वी यादव के दिल्ली पहुंचने के बाद यह खबर सामने आई कि लालू यादव चाहते हैं कि तेजस्वी यादव को राजद की कमान सौंप दी जाए और ये सब कार्यक्रम जगदानंद सिंह की निगरानी में हो। दिल्ली में हुई बैठक के बाद यह साफ हो गया कि आने वाले समय में तेजस्वी यादव ही लालू यादव की जगह लेंगे। दिल्ली में लालू यादव से हुई बैठक के बाद जगदानंद सिंह ने तेजस्वी यादव को बिहार के भविष्य का नायक कहकर संबोधित किया और इसके साथ ही उन्होंने अपनी स्थिर स्थिति पर सफाई देते हुए कहा कि इस्तीफे की खबर अफवाह है। बता दें कि राजद की स्थापना दिवस समारोह पर tejpratap yadav ने अपने संबोधन में कहा था कि लगता है जगदा अंकल हमसे नाराज हैं, तभी से जगदानंद सिंह नाराज बताए जा रहे हैं। इसका खंडन करते हुए उन्होंने कहा कि tejpratap yadav मुझे चाचा कहकर संबोधित किया और चाचा कहने पर कोई नाराज नहीं होता है, बल्कि खुश होता है। हम उसे बचपन से जानते हैं, वो बचपन से ऐसा ही है। वो तो खुद तेजस्वी यादव को महाभारत का सेनापति कहता है, फिर कैसा मतभेद और कैसी नाराजगी। राजनीतिक विशेषज्ञों की माने तो जगदानंद सिंह ने अपने बयान में tejpratap yadav और तेजस्वी यादव दोनों को एक साथ खुश करने का काम किया है। अब अगला समझिए। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के अध्यक्ष जीतन राम मांझी और विकासशील इंसान पार्टी के अध्यक्ष मुकेश सहनी के बीच हुई गुप्त बैठक के बाद बिहार की राजनीति के सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। इस बैठक के बाद जीतन राम मांझी ने सीएम Nitish Kumar को ही कटघरे में खड़ा कर दिया। मांझी ने कहा कि नीतीश की सरकार में दलितों और टीचरों की कोई नहीं सुनता है। आईएएस सुधीर कुमार की थाने में प्राथमिकता दर्ज न होने पर सवाल उठाते हुए उन्होंने Nitish Kumar को खरी खोटी सुनाया। इसके बाद बिहार की राजनीति में सियासी बयानबाजी शुरू हो गई और विपक्ष भी Nitish Kumar पर सवाल उठाने लगे। इससे पहले भी जीतन राम मांझी ने Nitish Kumar पर कई बार सवाल उठाए हैं। उसी बैठक के बाद ने कहा कि हम चाहते हैं कि Nitish Kumar पांच साल तक मुख्यमंत्री बने रहे, लेकिन उन्हें भी सामने वाले के बारे में सोचना चाहिए। हमारे पास चार विधायक हैं और हम इसकी ताकत जानते हैं। इससे साफ जाहिर है कि जीतन राम मांझी सहनी Nitish Kumar के काम से खुश नहीं है। अब अगला सुन लीजिए। इन सब के बीच jdu में भी नेताओं की नाराजगी की खबर सामने आई है। मंत्री पद के लिए आरसीपी सिंह और लल्लन सिंह के बीच तकरार चल रही थी, जिसके बाद आरसीपी सिंह को मंत्री बनाया गया। आरसीपी सिंह के मंत्री बनने के बाद jdu में अध्यक्ष पद की कवायद शुरू हो गई है। आरसीपी सिंह ने बयान दिया कि यदि पार्टी चाहे तो हम दोनों पद की जिम्मेदारी संभाल सकते हैं। इससे यह साफ हो गया कि आरसीपी सिंह अध्यक्ष पद पर बने रहना चाहते हैं, लेकिन इससे नए नवेले jdu में वापसी किए उपेंद्र कुशवाहा नाराज बताए जा रहे थे। तत्काल के लिए एक बैठक बुलाकर Nitish Kumar ने मामले को शांत कर दिया है। अब आने वाले इकतीस जुलाई को तय हो सकता है कि jdu का राष्ट्रीय अध्यक्ष किसे बनाया जाएगा।
बिहार की राजनीति में एक साथ इतनी उथल-पुथल काफी कम देखने को मिलती है। यदि ऐसे ही चलता रहा तो आने वाले समय में बिहार की राजनीति में बड़ा बदलाव देखा जा सकता है। जैसे कभी-कभी शतरंज में सिपाही के खड़े रहने के बावजूद राजा को हार का सामना करना पड़ता है। बाकी क्या होगा, कैसे होगा और क्यों होगा, ये तो हमारे वो नेता ही जानते हैं जो कुर्सी पर बैठे हैं। लेकिन अन्य इस पर कोई भी अपडेट आएगा तो हम आपको जरूर बताएंगे। ये स्टोरी हमारे साथ काम कर रहे ओम प्रकाश ने हमें लिख कर दी है। मेरा नाम prashant rai है, कैमरे के पीछे पीयूष कुमार चौरसिया खड़े हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।